उत्तर प्रदेश के राजपाल, स्रीमति आनंदि बेन पटेल, यहां के लोग प्रिय मुखमंत्री, योगी आती द्यानत्जी, मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी, धर्मेदर प्रदान जी, राज्टिय स्विक्षान नीति की ड्राफ्टिंग कमिटे के चैर्मेन, के कस्तुरियंगन जी, सरकार के अन्य मंत्री गण, इस सम्मिलन में भाग ले रहे, सभी वाई चांसलर्स, सिक्षा संस्थाओं के निदेशक, सभी शिक्षकगण, शिक्षावीच, देवी और सजनों, अखिल भारतिय सिक्षा समागम का यायोजन, उस पवित्र धर्ति पर हो रहा है, जहां आज़ादी से पहले, देश की इतनी महत्वकुन यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थे, ये समागम, आज एक ऐसे समय हो रहा है, जब देश अपनी आज़ादी का अमृत महोसों मना रहा है, अमृत काल में, देश के अमृत संकल्पों को पुरा करने की बड़ी जिम्मेदार ही हमारी सिक्षा व्यवस्था पर है, हमारी युवाद पीड़ी पर है, हमारे हाँ उपनिश्दों में भी कहा गया है, बिद्यया अमृतम अस्नुते, अर्थात बिद्या ही अमरत्व और अमृत्व तक ले जाती है, काशी को भी मोक्ष की नगरी इसलिए कहते हैं, क्योंकि हमारे हाँ मुक्ति का एक मात्र मार्ग ग्यान को विद्या को ही माना गया है, और इसलिए शिक्ष्या और सोध का, विद्या और बोध का, इतना बड़ा मन्थन, जब सर्व विद्या के प्रमुक केंद्र काशी में होगा, तो इससे निकनने वाला अमृत्व अवश्य देश को नई दिशा देगा, मैं इस्वर अवसर पर महामना मालवियाजी के चरणों में नमन करते हुए, इस आयोजन के लिए आप सभी को शुब कामनाय देता हूँ, मैं काशी का साउंसद हूँ, मेरी काशी में आप पधारे हैं, तो एक प्रकार से मैं होस्ट भी हूँ, आप इन सब के साथ साथ मेरे भी महमान है, मुझे विश्वाथ है कि व्यवस्थाओं में ज़्यादा आपको असुविजा नहीं होगी, प्रबंद करने का सब ने भरपूर प्यास भी किया होगा, लेकिन फिर भी, अगर कोई कमी रह गई हैं, तो वो दोश मेरा रहेगा, और एक होश्ट के ना थे, कोई भी आपको असुविजा हो जाएं, तो उसकी शमा में पहले से मांग लेता हूँ, साथियों मैं अभी, एक कारकम करके आ रहा हूँ, यहां मध्धान भोजन के लिए, एक सेंट्रलाइज कीशन का काम था, लिकिन वहां मुझे, मेरी काशी की सरकारी स्कूल के, दस-बारा साल की उमर के बच्चों के साथ, गप्पे गोश्टी करने का अउसर मिला, और वहां से निकल कर के अहाँ आया हूँ, और मैं उन से सुन कर के आया हूँ, और आपको सुनाने आया हूँ, और मुझे कहना होगा, और मैं तो चाहूँगा जब मैं अगली बार आउँगा, तो जिस स्कूल के बच्चों साथ मुझे मिलना हुआ है, मैं उनके जो टीचर्स हैं, उनको मिलना चाहूँगा, आप कल्प ना कर सकते हैं, कैसा विचा मुझे क्यों आया हूँगा, मेरे मन पर इतना प्रभाव पैंदा हुआ, दस-पंदरा मिनिट का ही वह अवसर्था मेरे पास, लेकिन जो प्रतिभाव उन बच्चों में थी, जो ताइलेंट थी, जो confidence था, और जो वैविद्धा थी, और वो भी एक सरकारी स्कूल के, हमारे सामान ने परिवार के बच्चों की, जो टैलेंट वो बच्चे वहां प्रस्तूत कर रहे थे, आपके परिवार में भी अगर आपका पोता नाती, अगर ऐसी टैलेंट आपके सामने रखेगा, तो जब भी महमान घर में आएंगे, आप उसको खड़ा कर देंगे, ज़रा देखो महमान आए, वो तुम सुनाओ, मेरा कहने का तात्पर यह है, कि बरतमान पीडी का यह सामर्थ है, उनकी ख्षमता, जब वो आप जहां है, वहाँ पहुँचेंगे, पदपे नहीं, उस इंस्टिटूट में, आप तो नहीं होंगे, आप ऐसी इंस्टिटूट बना के जाएंगे, कि इस प्रतिभा के बच्चे आने वाले दिनों में आने वाले हैं, उनको वहाँ कमी नजर ना आएं, ये काम सबसे बड़ा आपके जिम्मे हैं, और मुझे भी स्वास है, कि अगले तीन दिनों तक, यहाँ जो चर्चा और विमर्ष होगा, उससे राष्टिय सिख्षा निति के क्रियान वहन को, प्रभावी दिशा मिलेगी, साथियों आप सभी जानते हैं, कि राष्टिय सिख्षा निति का मुला अधार, सिख्षा को संकुचित सोत के दाहरे से बहार निकालना, और उसे 21 सदी के आधुनिक विचावों से जोडना है, हमारे देश में मेधा की कभी कोई कमी नहीं रही है, लेकिन दुर्भाग जिसे हमारे ऐसी व्यवस्ता बना कर दी गई थी, जिसमें पढ़ाई का मतलब केवल और केवल नोकरी ही माना जाने लगा था, शिक्षा में ये विकार गुलामी के कालखन में अंग्रेजों ने अपनी जरुरतों को पुरा करने के लिए, अपने लिए एक सेवक वर्ग तैयार करने के लिए किया था, आज हाती के बाद इसमें थोड़ा बहुत बढ़लाव हुआ भी, लेकिन बहुत सारा बढ़लाव रहे गया, अब अंग्रेजों की बनाई विवस्ता कभी भी भारत के मूल स्वभाव का हिस्सा नहीं थी और न हो सकती है, अगर हम हमारे देश के पुरादे कालखन की दरब नजर करें, हमारे हाँ शिक्षा में अलग-अलग कलाओं की धारणा थी, और बनारस तो मेरी कासी तो इसका जिवन तो धारण है, बनारस ज्यान का केंद्र के वल इसलिए नहीं था, क्योंकि यह अच्छे गुरुकुल और शिक्षम समस्तान थे, बनारस ज्यान का केंद्र इसलिए था, क्योंकि यहाँ ज्यान और शिक्षा बहुँ आयामी मल्टी सेक्टरल थी, शिक्षा में यही विविदता हमारी शिक्षा विवस्ता का भी प्रिणास्तोत होनी चाहिए, हम केवल, केवल दिगरी धारगिवा तयार न करें, बल्कि देश को आगे बढ़ने के लिए, जितने भी मानव समसाधनों की जरुत हो, हमारी शिक्षा विवस्ता, वो देश को उपलब्द कराएं, देश को दे, इस संकल्प का नेतरुत्व हमारे सिक्षकों को, और सिक्षन समस्थानों को करना है, हमारे सिक्षक, जितनी तेजी से इस भावना को आत्मसाथ करेंगे, छात्र, छात्राओं को, देश के युवाओं को उतना ही ज्यादा, देश के आने वाले भविश को भी, उतना ही ज्यादा लाब होगा, साथियों, नए भारत के निर्मार के लिए, नई व्यवस्थाओं का दिर्वाँ, आधुनिक व्यवस्थाओं का समावेश, उतना ही जरूरी है, जो पहले कभी नहीं हुआ, जिन लक्षों को पाने की देश ने कल्पना भी नहीं करता था, वो आज के भारत में हकिकत हमारे सामने नदमार हो रही है, अब आप देखिए, कोरोना की इतनी बड़ी महमारी से हम नक्यवल, इतनी तेजी से उबरें, बलकि आज भारत, दुनिया की, दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ रही, बड़ी अर्थे ववस्थाओं में एक है, आज हम दुनिया के, तीसरे सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम है, स्पेस टेकनोलोजी जैसे छेत्रों में, जहां पहले केवल, सरकार ही सब करती थी, वहां अब, प्राइबेट प्लेयर्स के जरिये, युवाओं के लिए, एक नई दुनिया तयार हो रही है, पुरा अंतरीक्स उनके बहुपास में आ रहा है दोस्तों, देश की बेटियों के लिए, महिलाओं के लिए भी, जो क्षेत्र पहले बंद हुआ करते थे, आज वो सेक्टर, बेटियों की प्रतिभा के उधारन प्रस्तुत कर रहे हैं, जब देश का मिजाज ऐसा हो, जब देश की रप्तार ऐसी हो, तो हमें अपने युवाओं को भी, खुली उड़ान के लिए नई उर्जा से भरना होगा। अभी तक स्कूल, कॉलेज और किताबें, ये तै करते हैं आये थे, कि बच्चों को किस दिशा में जाना है। लेकिन राष्ट्रिय शिक्षा नीती के बाद, अब युवाओं पर दाईत्वा और बढ़ गया है। और इसके साथ ही हमारी भी ये जिम्मेदारी बढ़ गई हैं, कि हम युवाओं के सपनों और उड़ान को निरबतर पोसाइद करें। उसके मन को समझे, उसके आकांशाओं को समझे, तभी तो खात पानी डाल पाएंगे। उसे समझे बिना कुछ भी थोपने वाला युग चला गया है दोस्तों। हमें इस बात का हमेशे धान रखना होगा। हमें बैसाही सिक्षन, बैसी ही संस्थानों की व्यवस्ताएं, बैसाही Human Resource Development का हमारा मिजाज, अपने आपको सज्ज करना ही होगा। नई निती में पूरा फोकस, बच्चों की प्रतिभा और चोईस के हिसाब से उन्हें स्किल्ड बनाने पर है। हमारे वा स्किल्ड हो, कॉन्फिडेंट हो, प्रक्टिकल हो, कैल्कुलेटिव हो, शिक्षानीती इसके लिए जमीन तयार कर रही है। साथियों, देश में तेजी से आ रहे परिवर्तन के बीच, सिक्षा व्यवस्ता और इस से जुड़े आप सभी महनुभाव की भूमी का कितनी एहम है। इसका एक उधारण, मैं अपने गुजरात के मुख्यमंत्री काल के शुरुवात के कालखन का एक अनुभवद बताता हूँ, मैं नय नय मुख्यमंत्री बना था, सरकार वरकार की दुनिया से मेरा कोई नाता ही नहीं था, मैं बहुत दूर था, अचानक काम आया था, तो मैं मैंने कारकम बनाया था, मेरे सभी सचीवों को मैंने कहा कि आप ही आपके डिपार्टमेंट के मुख्यमंत्री है, और मुझे बताईए, पांच साल में आप अपने डिपार्टमेंट को कहां ले जाओगे, कैसे ले जाओगे, एचिव क्या करोगे, उससे गुजरात के सामान मानवी के जीवन को क्या लाब होगा, उसका एक आपका वीजन और पूरी डिटेल के साथ प्रेजेंटेशन कीजिए, यह मैंने सभी विभागों के सचीवों को कहां, और हर दिन शाम को पांच बजे, सभी मेरी मंत्री परिशत के मंत्री, और सभी सचीव हम बैठते थे, और एक सचीव आकर के अपने विभाग का पूरा प्रेजेंटेशन देते थे, पर डिबेट होती थे, सभी सचीव, जो पहले भी कोई अग्रिकल्टर सचीव रहा होगा, वो भी वहां बैठा हुआ है, सब लोग अपने अपने विचार रखते थे, डिबेट होती थे, हमारे मंत तो बड़ी मुश्किल से घर जाने की इजाज़त मिलती से, और बड़ा ही, बड़ा ही इंटेंस के वो कारकम चला, और शायद हिंदुस्तान के इतियास में पहली बार ऐसा हुआ होगा, तो मेरे हाँ उद्योग के जगत के समंदीत प्रेजेंटेशन हुआ है, आने वाले द कारकम पूरा होते ही, शिक्षा सचीव मेरे पास आए, क्योंकि दूसरे दिन शिक्षा सचीव का कारकम था, उसने कहाँ साब मै कल नहीं कर पाऊँगा, मैं बड़ा, क्या बात करते हो भी? एक महने पहले आपको पयारी करनने के लिए कहां और आप लास्ट मोमिन कह रहें मै नहीं कर पाऊँगा उन्हों आख तायार तो है मैं कर सकता हूं लेकिन आज जो मैंने अवद्योगी की विकास का जो प्रेजेंटेशन देखा उसको देखकर के मुझे लगता है कि हमारा उनका कोई मेली नहीं है हम बाएं जा रहे हैं वो दाएं जा रहे हैं तो मैं इसकी लाइट में मेरे जो प्रेजेंटेशन है उसको मोडिफाई करने के लिए मुझे समय चाहिए तब जाकर के हम एक inclusive growth की दिशा में साथ मिलकर के शिक्षा हो इंडेस्ट्री चल सकते हैं हमें भी अब तो पुरी दुनिया का पता होना चाहिए हर युनिवर्सिटी में काम होना चाहिए कि दुनिया आगे किस तरब जा रही है कैसे जा रही है उसमें हमारा देश कहां है उसमें हमारे युव कहां है आने वाले 15-20 साल उन बच्चों के हाथ में भारत होने वाला है उनको मैं कैसे तयार कर रहा हूँ है यह हमारा बहुत बड़ा धाईप है दोस्तों और इसी तज़ पर हमारे सभी सिक्षन समस्थानों को भी खुद से पूछने की जरूरत है कि क्या हम फ्यूचर है कि मैं आज दिन बिता रहा हूं एक्जाम ले रहा हूं कोन्वोकेशन कर रहा हूं कि यही मेरा मेजिस्पत पर हो वही काम है क्या मेरा काम यह है कि मैं ऐसी सवस्थान खड़ी करके जाऊंगा कि आज जो बच्चा मेरे स्कूर कॉलेज में आएगा आजादी के जब सौ साल होंगे जब वो बहुत बड़ी महत्वपूर भूमी का निभाता होगा तब मेरा देश वहां पहुँचेगा मैं वो विवस्ता आज पैदा करके जाओंगा आप सबको वर्समान को समालना है आपके पहले जो करके जए हैं उसको आगे बढ़ाना है लेकिन आज जो काम कर रहे हैं उनको फ्यूचर के लिए ही सोचना होगा और व्यवस्ताएं फ्यूचर के लिए विक्सित करनी होगा और क्योंकि आज बच्चों की जिग्यासा ऐसी होती है जिनके उत्तर अभी मैंने कहां मैं जिन बच्चों को मिलका यहाँ हूँ आपको भी घर में पता चलता होगा छोटे-छोटे आपके पोते-पोती भी आपको सवाल पूचते होंगे आपके नने-मने-बेटे इसकर पो आपके हर किसी के घर में अनुभाव आया होगा आज की पीड़ी जिन बातों को लेकर के आती है वो तो गूगल पर दस चीजे समाल पूचते बोले आप क्या कह रहो गूगल तो यह कह रहा है आपको काउंटर करता है बच्चा अब यह बच्चे आपकी उनिवर्सिटी में दस साल के बाद आएंगे तब क्या हाल होगा आपका हमें अभी से त्यार करना होगा अपने आपको आप घर में भी उसके अपनों बैच्चों के साथ मिसमेच अनुभाव कर रहे हैं जब स्कूल कॉलेज के केंपस के अंदर बहुत बड़ी मात्रा में युवापीडी होगी इस प्रकार से नई सोच के साथ आई होगी और हम बहां उसके योग्य नहीं होंगे तो उनके साथ कितना बड़ा गहरा अन्याय हो जाएगा दोस्तों और इसलिए आवशक है कि हम भविश्य को जाने समझे व्यवस्ताओं को विक्सित करे मैं भी कुछ दिन पहले डिजिटल इंडिया अभियान के तहट गांदी नगर में एक एग्जिबिशन देखने गया था वहां सरकारी स्कूल के बच्चे थे 12 दस्वी या 11 के बच्चे थे वहां बच्चों ने जो प्रोजेक्ट तयार किये थे जो आइडिया रखे थे मैं बहुत उसको समझने की देखने का प्यास करता था और मैं प्रभावित हुआ था इन बच्चों के काम से रिसर्ट का ऐसा पोटेंशल है कम उम्र में ऐसे ऐसे इनोवेशन वली बाते सुनकर मैं दंग रह गया वहां कई बच्चे बायोटेक और जनेटिक्स में इंटरस्टेट थे उनकी क्लास में जब साइंस के फंडमेंटल्स पढ़ाए जा रहा है तब वो जीन मैपिंग एफिनिटिक क्रोमोटरग्राफी और जनेटिक लाइबरी बेस टूर्स की बात कर रहे थे अब कितना बड़ इनकी आधुनिक सोच के मताबिक तयार होगे क्या अगर हम इन बच्चों के लिए उनके हायर एजुकेशन में पहुंचने का इंतजार करेंगे तब तक दुनिया बहुत आगे निकल जाएगे दोस्तों इसलिए हमें ये अभी से सोचना होगा कि जिस उम्र में भी बच्चो समेले इसका प्रबंद हमने सोच ला पड़ेगा हमें अपने सांस्थान में ऐसी व्यवस्थाक तयार करने पर काम करना चाहिए साथ कि इस से महिने के आखिर वह 29 जुलाई को राष्ट्री शिक्षानिती को दो साल पूरे होने वाले हैं और अभी दर्मेंद्र जी बता रहे थे कि बड़े मंथन के बाद ये शिक्षानिती बनाई कस्तु रंगंजी ने बहुत अच्छा नित्र को दिया उसकी कारणे संभव हुआ और हतना विवीदता भरा देश और राष्ट्री शिक्षानिती का इस प्रकार से स्वागत हो ये अपने आप में बहुत बड़ी सिद्धी है जी बहुत बड़ी सिद्धी है लेकिन इसकी विशेषता देखिए इसको बनाने में तो मंखन हुआ आम तोर पर सरकार का स्वाव होता है एक डॉक्यूमेंट बन जाता है वो डॉक्यूमेंट समय के भरो से छोड़ दिया जाता है कुछ वेक्तियों के भरो से जोड़ जाता है आपके भी टेबल पर कुछ दिन शोभा बढ़ाता है डॉक्यूमेंट फिर वो भी टेबल पर से हड़ जाता है को नया डॉक्यूमेंट आता है वो जगा ले लेता है बात महीं समाब तो हो जाती अनुबव आपको भी है यहां बैटे हुए लोगों को भी है हमने ऐसा नहीं होने दिया हमने हर पल इस र जादा और इसी विशे पर मैं बोलता रहा हूं यह रिपोर्ट देने के बाद स्वयम कस्तुरी रंगन जी लगातार समवात कर रहे हैं हर छेत्र के लोगों से समवात कर रहे हैं उनके क्लैरिफिकेशन चाहिए समझा रहे हैं उसके पीछे का वीजन क्या है बैक्राउंड इ दिपार्टमेंट लगातार कोशिश कर रहे हैं कि यह क्योंकि तीस साल के बाद आया हुआ डॉक्युमेंट इसलिए अपनी उनिवर्सिटी के अंदर भी ऐसे ही निरंतर मन्थन की योजना बना करके यहां से जाना सिर्फ यहां से आप सुन करके मत चला जाना आपके साथ जुड़े हुए जो बागी साथी है बेपी ऐसा ही मन्थन करें उस पसे और अमरत निकाले जी तब जाकर गेस का लाब होगा और इसके इंप्लिमेंटेशन की जो उसके लिए जो चुनोतियां है उसकी हर बारीगी पर हमें गोर किया करते रहना चाहिए साथियों आज जब कोई काम अपने हाथों में लेता है तो समझ्याएं के समाधान भी तेजी से निकलता है समझ्या समझ करके यार मैं कहां पड़ू इसमें तो समाधान कभी नहीं निकलता है साथ इन दो सालों में देश राष्ट्रिय शिक्षानित्य को लागू करने के जिजा में कई ठोस कदम उठा चुका है इस दोरान एक्सेस क्वालिटी और फूचर रेडिनेश जैसे जरूर के साथ जो समबाध हुआ उसने भी इसी गति को आगे बढ़ाया है और अभी कुछ दिन पहले हमारे धर्मंद्र जीने देश भर के शिक्षा मंत्रियों को भी बुलाया है जैसे आपके साथ चर्चा कर रहे हैं उनके साथ भी की थी लगातार कोशिश हो रही है कि इन चीजो को हम सत प्रतिशत सांकार कैसे कर पाए हैं राज सरकारों ने भी अपने अपने स्तर पर इस दिशा में कहीं हत्वपन कदम उठाए हैं और आज सभी के प्रयासों का प्रणाव है कि देश और खासकर देश का युवा इस बड़े बड़लाव में भागिदार बन रहा है साथियों नई राष्टिय शिक्षानीती के लिए देश के एजुकेशन सेक्टर में एक बड़े इंफ्रासेक्टर ओवर हॉल पर भी काम हुआ है आज देश में बड़ी संख्या में नए कॉलेज खुल रहे हैं नए विश्वविद्याले खुल रहे हैं नए आयाइटी और नए आयाइम की सापना हो रही है 2014 के बाद से देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या में पचपन प्रतिशत की बृद्धी हुई है युवाओं को बहतर अवसर देने के लिए उनिवर्सिटी में समान स्टेंडर के लिए इस वर्ष कॉमन उनिवर्सिटी एंट्रेंस देश भी लागू किया गया है ऐसे ही कई और भी रिफार्म्स किये गये हैं देश के इन प्रयासों का प्रणाम है कि वर्ल उनिवर्सिटी रैंकिंग में भारतिय संस्तानों की संख्या में धीरे धीरे प्रवेश हो रहा है संख्या में बुर्द्धी हो रही है यह बड़लाव केवल शुरुवात है अभी हमें इस दिशा में लंबी दुरी ताय करना है साथ्यों मुझे यह भी संतोस है कि राष्ट्रिय शिक्षानिती अब मात्रु भाषा में पढ़ाई के रास्ते खोल रही है इसी क्रम में संस्कृत जैसी प्राचिन भारतिय भाषाओं को भी आगे बढ़ाये जा रहा है मैं हाँ देख रहा हूं किस आयोजन में भी संस्कृत से जुड़े लोगों के लिए विशेश व्यवस्ता है काशी की धर्ती से हुई ये शरुवात निश्चित ही भारतिय भाषाओं और भारतिय संकल्पों को नई उर्जा देने का काम करेगी साथियो मुझे पूरा विश्वास है आने वाले समय में भारत दुनिया में बैस्विक सिक्षा का एक बड़ा केंद्र बनकर उभर सकता है भारत नकेवल दुनिया के विवाओं के लिए एजुकेशन डेस्पिनेशन बन सकता है बलकि दुनिया के देशों में भी हमारे विवाओं के लिए नए आउसर बन सकते हैं इसके लिए हमें अपने एजुकेशन सिस्टिम को इंटरनेशन स्टेंडर्स पर तयार करना होगा इस दिशा में देश लगाता प्रयास भी कर रहा है हार एजुकेशन को इंटरनेशन स्टांडर्स के हिसाब से तयार करने के लिए नई दिशा निर्देश जारी किये गए हैं करीब 180 उच्चे शिक्षा संस्तानों में अंतराष्टिय मामलों के लिए विशेश कारले की स्थापना भी की गई है मैं चाहूंगा कि आप सभी इसी दिशा में न केवल जरूरी विमर्ष करे बलकि भारत के बाहर की व्यवस्ताओं से भी परिचित होने का प्रयास करे ये नई व्यवस्ता भारत के शिक्षा व्यवस्ता को अंतराष्टिय अनुफ़वों से भी जोडने में मदद करेगी साथियों इन तीन दिनों में आप लोग अलग-अलग सेशन में कई महत्पण विश्यों पर चर्चा करने वाले हैं मैं चाहूंगा कि आप इस चर्चा से देश के लिए अलग-अलग छेत्रों में नए रास्ते खुले युवापीडी का मारदर्शन हो दुनिया के कई देशों ने अलग-अलग शेत्रों में जो रप्तार पकड़ी है उसमें एक बड़ा योगदान बहां की युनिवर्सिटीज का भी है युनिवर्सिटीज लगातार सामाजिक, आर्थिक और वैज्ञानिक विशों पर रिसेच करती है सरकार को सुझाव देती है यही कल्चर, यही काहरे पर्दती हमें अपने यहां भी विख्सित करने की जरूरत है इसे यंग जनरेशन को देश और देश की नीतियों की समझ आती है और उसकी संभावनाओं से भी परिचित होते है मेरा हमेशा से मानना रहा है कोई ज्यादा जूड़ना चाहिए इससे फ्रेश टैलेंट आता है फ्रेश आइडिया जाते है मैं चाहूंगा कि इसे लेकर भी आप सब कर्चा करें कोई रोड़ बब त्यार करें इस बारे में भी सोचा जाना चाहिए अपने एक्सपर्टीज आपको ही तय करनी है आप जिस छेत्र में उसे लेकर सर्वे और स्टेडी करें सरकार को सुझाव दें आपकी उनिवर्सिटी का जो पता सो किलोमेटर का जो डायरा होगा बहां की जन सामानी की समस्या क्या है उसके उपाय क्या है रिसोर्सिज क्या है उस रिसोर्सिज के लिए क्या किया जा सकता है वहां के सामानी व्यक्तियों की वृत्ति प्रवृत्ति क्या है आपके स्टूडन को एक प्रजेक्ट मिल जाएगा स्थानी रूप से बढ़िया रिपोर्ट बनेगा सरकार की क गंबी तरते गलिया जाए बहुत बड़ा प्रणाम आता है मुझे आध है मैं गुजराप में था तो एक बार सरदार प्रटेल उनिवर्सिटी में मेरा कारकम था सरदार प्रटेल उनिवर्सिटी के लोगों ने रूरर लेवलप्मेंट में काफी रिसेच करके कुछ किताबे तियार के थी उद दिन उन्होंना मुझे गिफ्ट की मैंने ज़रा बड़ी बारी के सुझ को देखा मुझे बड़ा इंटरेस्ट लगा मैंने डिपार्मेंट को का काम किया है आप जड़ा देखिया सरकार जहां जा रही है और बच्चे जो कहरें इसमें कितना अंतर है और आप हैरान हो जाएंगे उस पर से बहुत सी चैंजे मुझे रूरल डेवलोप्मेंट के मेरे काम में इतनी मदद आई विद्यार्थियों ने टीचर से किया हुआ का जो सरकार में एर कंडिशन कमरे में बैट करके निर्णे करना मुश्किल होता है जी जो फील में हमारी ये पीड़ी जाती है बहुत ही अच्छा उसका अर्क निकालकर के लिए आती है और कुछ चीजों का कल्पना भार का लाब हुआ हो ये भी द्यान में आता है कि और मुझे मुझे विश्वास है हमें अब जैसे हमारी यां अग्रिकल्चर यूनिवर्सिट लेप में जो करती है कितना ही अच्छा काम करे है लेकिन उसको सडिकर भी मिल जाया इंट्रनेशिण में आर्टिकल भी बिशुप जाये उसको डिगरी भी मिल जाया है यह लेकिन वो लेब में रह जाएगा हमें अरे पांस लेब टू लैंड का भी तो रोडमप होना चाहिए न जो लैब में है वो लैंड पर होना चाहिए बैसे लेंड पर उनिवर्सिटी में नहीं गए ऐसे लोग का अनुभव भी बहुत जाता होता है और जो लेंड का अनुभव है उसको लेब में भी लाना चाहिए और लेब में वो कैसे आये रिसर्च को कैसे एंड्रिश करे परंप्रा का दनुभव को कैसा करे यह सोच करके हम कदम उठाने सकते हैं इसी तरह हमारे यहां ट्रेडिशनल मेडिसिन आयुर्वेद में हमारा ज्ञान उसको कोई चुनोती तो आप भी नहीं करें को मैं भी नहीं करूँगा लेकिन दुनिया के कई देशें जो आज ट्रेडिशनल मेडिसिन में हमसे आगे निकल रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि आज के समय में परणाम और प्रमान दोनों की जरुत होती है हम यह कहें कि मैं यह जड़ी बुट्टी लेते हुए फायदा होता है परणाम मिलता है लेकिन हम मान के चले और सभी उनिवर्सिटी के दृत्रम मेरे कुछ ना यहां से सुनकर के जाये तो चलेगा दो शब्द मेरे सुनकर के चलके जाएगा और उस पर मंधन कीजिए जा हमें परणाम तो मिल जाते हैं लेकिन प्रमान नहीं होते हैं और इसलिए हमारे पास परणाम के स प्रमान होने चाहिए हमारे पास डेटाबेज होना चाहिए हमारे पास उसका पूरा डेटेल रेकॉर्ड होना चाहिए कहां से कैसे बड़ला हुआ हम भावनाओं के आधार पर दुनिया नहीं बदल सकते हैं दुनिया के सामने उसे मोडल के रुपए प्रस्तुत नहीं कर सकते और इसलिए परणाम होने के बावजुद भी प्रमाण की आवश्रकता आज के विश्व को बहुत जरूरी है और इसलिए अब हमारी उनिवरसिटीच को जो परणाम से हम परिशिप हैं लेकिन जिसमें प्रमाण का भाव है उन प्रमाण की पूर्ति करने के लिए mechanism बनाना व्य लवस्ता है विक्सित करना परंपराएं विक्सित करना यह आप सब सात्यों कि मदद के बिना होना नहीं होई ओ एविडिन्स बेस के इविडिन्स बेट ट्रडिशनल मैडिसिन पर रिसर्ग का यह काम भी हमारी उनिवर्सिटीज बहुत अच्छी तरह कह सकती है है ह Wes Chris ho्मारे देश डेमोग्राफिक Div...​ हमारी बहुत बड़ी तांकत है शर्चा भी करते लेकिन क्याए कोई उनिवर्सिट्टी है जिसने इसका स्टड़ी किया है क्या पर लि₂ है क्या बूआ दुनिया में जब demographic dividend का अवसर आया था तब उस दुनिया के उस देश ने किस प्रकार के कदम उठाये थे वहां की University कैसे भवार करती थी और उसका benefit कैसे लिया है कि बहुत बहुत को कहते हैं दोहराते हैं लेकिन demographic dividend के संभावनों पर हम क्यों न काम करें उस सामर्थ का उपयोग हम आने वाले 20-25-30 साल के लिए देश को कैसे दे सके ऐसे ही हम देखते हैं अब दुनिया के देशों के स्थिति देखिए सम्रुद्ध से सम्रुद्ध देश भी इस बात से परेशान है कि वहां लोगों के आयू बहुत बढ़ रही है एजिंग प्रॉब्लम है और युवा पिड़ी नक के बराबर हो रही है बहुत बड़ा बल्क बुजुर्गों का है उनको जो दुनिया चलानी उसको चलानी पाते हैं अब ये चक्र ऐसा है हरे को आना ही आना है आज हमारा देश युवा है कभी हमारा देश भी ऐसा ही होगा इसमें कम होगे बृद्य जादा होगे वो दिन आने वाले हैं क्या दुनिया में अभी से कोई है जो इस प्रकार के व्रुद्धत्व के कारण उस देश की जो स्थितिया बनी है उसकी सॉल्यूशन के लिए उन्होंने रास्ते क्या कोजे हैं यूद का अभाव में वो समस्याओं का समादार कैसे कर रहे हैं कौन सा ऐसा मेकानिजम बनाया है कि चीजें बरिश्बूर्दी आगे बढ़ रही हैं यह सारे सोचने का काम मेरी उनिवर्सिटीज का सहथ स्वभा होना चाहिए उनिवर्सिटीज में आपके लिए अभी से मैं मानता है रिसर्च और काम करने का अच क्लाइमेट चेंज की इतनी बड़ी चर्चा हो रही है क्लाइमेट के फिल्म में भी हमारे लोग अगर काम करें तो असमीत संभावना है हमारे पास अब हमारे हमने देश में योजना बनाई है सीडी आराई की क्लाइमेट कि स्थिती में हमारा इंफरसिट कर रहा होना चाहि अब उस पर हमारे रिसर्च की एवर हम कैसे करेंगे जी पहले के जमाने में जो चीजे बनाते थे तम नहीं इतनी बाड आती थी नहीं इतने वर्षा होती थी कुद्रत हमारे साथ चलती थी, हम कुद्रत के साथ चलते थे, अब वो हमसे उल्टा चल दी, हम उससे उल्टा चल रहे हैं और इसलिए हमें इस नए संकड के सामने जीना कैसे उसको सिखने के लिए बश्ता करनी चाहिए आज सारी दुनिया सोलर पावर की तरफ बढ़ रही हैं, भारत भागेवान हैं कि उसके पास तपता हुआ सूरज है, उस तपते हुआ सूरज की मालिकी हम कैसे उप्लोग करें उसके सामर्थ को हम हमारे जीवन ववस्ता का हिस्सा कैसे बनाए सोलार पावर को हमारे यहां इतना महत्व दिया गया है सरकार की नीतियों में दिया गया है लेकिन हम रिशस के द्वारा नए नए अनुसंदान के द्वारा आज नए उक के हिसाब से नए वैज्ञानी संसातनो दोटों के साथ इस उर्जा को इस्तिमाल करने के लिए हमें काफी काम करने की जरुवत लगती है कि उसी तरह साथ यह स्वच्च भारत भ्यान हर भेक्ती के दिल में इस बात अब गर गर गई हाँ स्वच्च भारत के विशे में कोई कॉंप्रिमार्वार नहीं होना है लेकिन बात महां से बनती नहीं है। जब तक हम best to wealth की तरब की योजनाय नहीं बनाते हैं। यह जो कुड़ा कच्रा निकलता है उसका circular economy क्या हो सकती है। उसका best product क्या हो सकता है। यह तो university research करके देश सकती है। बनाएं हम सर्कुलर को कैसे मजबूत करें और खासकर लोकल लेवल पर सर्कुलर एकॉनमिक कहसे कितने ही ख्षेत्र आज हमारे स्टूडंस के लिए खुले हुगे हैं आज देश स्पॉर्ट्स के ख्षेत्र में भी नए आत्मई स्वास्कतान नए उपलब्द्य हासिल कर भाए हमारी उनिवर्सिटी ऐसा नहीं होना ते है कि अब स्पॉर्स उनिवर्सिटी यहां बड़ हैं इसलिए बाकी उनिवर्सिटी के नवी जिवानों को स्पॉर्ट से लेना देना जी नहीं हमारी उनिवर्सिटी की मैधान ये शाम को भरे रहने चाहिए बच्चों को घर भेजने के लिए मैणत करनी पड़े ये बाताबे अब अबना ह Cell yogurt के मैदान में के बढ़ेंगे यह उनिवसिटी के टार्गेट क्यों नहीं होने चाहिए दोस्तों है दुनिया के के तरे देश में मेरे देश के मेरी उनिवसिटी के बच्चे खें लेक ले जाएंगे मैं उनको कैसे तैयार करूं उनको एक्सपोजर मिलेगा वे भी मेरी एक बहुत बड़ी साथियों मैं स्ट्रे विचारों को इसलिए रख रहा हूं अंगिनत संभावन आए है और राष्ट्य शिक्षानीति ने आपके हाथ में आउसर दिया है जो पिछले वार्षों में हमारे पात नहीं था इस राष्ट्य शिक्षानीति कराना है यह हमारा काम है उसको आगे मुझे भी स्वास है कि अखिल भारतिय सिक्षा समागम में आपके मन्थन से निकला मुरूत आपके सुझाव देश को एक नई दिशा देंगे जिन नवजवानों के साथ आपका समय बित्ता है उनको वरतमान के लिए नहीं आने वाले कल के लिए त्यार करना है अगर आने वाले कल के लिए त्यार करना है तो आपको आने वाले साल के लिए त्यार होना है अगर आप आने वाले साल के लिए त्यार होते हैं तो आपकी इ आप लोग काशिक इस पवित्र धर्तिपी हैं, मागंगा के तड़ पर विराजमान हैं, सांसकूरती पुरी परंपरा, हमें नई चेतना और प्रेडा देने वाली परंपरा है, उस परंपरा में से कुछ ने कुछ अमृत बिंदू, आपके भी नसीब आएंगे, जो अमृत बि रेक्षना के लिए धन्यवाद करता हूं, आप सब उत्सा और उमंग के साथ इसे सरीक हुए हैं, मुझे विस्वास है, तीन दिन में आप ठक नहीं जाएंगे, मैं बैशे बेटे कारकम देख रहा था, मुझे लग रहा है, पता नहीं आपका क्या होगा तीन दिन के बाद, लेकिन आप एकडेमिक वर्ल के हैं, तो जरूर उसको आगे बढ़ाएंगे, मेरी आपको बहुत बहुत शुपक्मना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद,